स्वागत है दोस्तों आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्टडी लाइव ऑनलाइन लर्निंग पे। आज मैं आप सभी के लिए एक न्यू वीडियो लेके आया हूं दोस्तों, जो कि है EPFO SSA versus IBPS clerk. यहाँ पे हम जानेंगे कि एक कैंडिडेट को जो कि आज तैयारी कर रहा है, जो कि ऑलरेडी सेलेक्ट हो चुके हैं, उनकी क्वेरीज है दोस्तों कि उन्हें क्या ज्वाइन करना चाहिए, जो ऑलरेडी जो वर्क वर्किंग है उन्हें क्या ज्वाइन, उन्हें क्या क्लर्क की जॉब छोड़ के एसएसए ज्वाइन करनी चाहिए। और भी बहुत सारे कैंडिडेट्स कंफ्यूज रहते हैं दोस्तों इसके इनके एस्पेक्ट्स के बारे में। तो आज हम इनके डिफरेंट एस्पेक्ट्स की तुलना करेंगे, जो कि सैलरी है, पोस्टिंग है, वर्कलोड है और कैरियर ग्रोथ है दोस्तों। इन सब के बारे में हम डिटेल में बातें करेंगे और फिर हम डिसाइड करेंगे कि हमें क्या चूज करना चाहिए। मैं अपना इस वीडियो के एंड पे मैं अपना ओपिनियन दूंगा दोस्तों आप सबसे, और फिर उसके बाद आपको इन सब चीज़ों के बारे में बताने के बाद आप खुद भी डिसाइड कर पाएंगे कि आपके लिए क्या एक बेटर ऑप्शन होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। हम पहली बात करते हैं जॉब प्रोफाइल के बारे में दोस्तों कि काम क्या करना पड़ता है एक एसएसए को और एक क्लर्क को। दोस्तों एसएसए की बात करें तो मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी इसके बारे में डिटेल्ड में चर्चा की थी दोस्तों कि एक एसएसए का काम मोस्टली डाटा एंट्री का होता है कंप्यूटर में, जिसके लिए आपकी टाइपिंग स्किल्स बहुत अच्छी होनी चाहिए। एक एसएसए का काम जो पीएफ कस्टमर्स होते हैं उनके डाटा एंड रिकॉर्ड्स को मेंटेन करना होता है दोस्तों। सीनियर्स जो होते हैं हमारे, जो कि सेक्शन सुपरवाइजर्स होते हैं या सीनियर सीनियर एसएसएस होते हैं दोस्तों, उनके इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना पड़ता है। ये एक ग्रुप सी लेवल फोर की डेस्क जॉब होती है दोस्तों। वहीं आईपीएस क्लर्क की बात करें हम तो आईपीएस क्लर्क एक जो पॉइंट ऑफ एंट्री पोस्ट होता है दोस्तों। हम जब बैंक में जाते हैं तो हमारा पहला जो इंटरेक्शन होता है क्लर्क के साथ ही होता है। अब हम क्लर्क की बात करते हैं कि क्लर्क में ऐसा क्या, तो एक क्लर्क को काम क्या करना पड़ता है दोस्तों। एक बैंक क्लर्क जो होता है फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट होता है किसी भी कस्टमर के लिए, और जो भी कस्टमर को गाइडेंस चाहिए होता है, जो विड्रॉल काउंटर्स पे बैठते हैं या डिपॉजिट काउंटर्स पे बैठते हैं, वो उनको मोस्टली क्लर्क का काम दिया जाता है दोस्तों। और इनको इनका काम क्या होता है, चेक्स वेरीफाई करना होता है, पेमेंट एक्स पेमेंट मनी जो होती है वो एक्सेप्ट करना होता है या इनको सैंक्शन करना होता है, विड्रॉल का काम करना होता है या डिमांड ड्राफ्ट इशू करने पड़ते हैं। और भी जो कस्टमर्स की जो इनके जो उनको कस्टमर्स को काम होता है वो वही काम करते हैं, जो कि ऑफिसर्स नहीं क्लर्क करता है दोस्तों। तो अब हम बात कर तो अब हम बात करते हैं इसके दूसरे एस्पेक्ट पे दोस्तों, जो कि है एक वर्कलोड या इन्वायरमेंट। वर्कलोड क्या होता है दोस्तों? एक एसएससी की बात करें तो कस्टमर इंटरेक्शन कंपेरेटिवली कम होता है। जो वर्क टाइमिंग्स हैं इसकी nine fifteen A M to five forty five P M होता है। थर्टी मिनट्स का लंच ब्रेक मिलता है दोस्तों।
जो एक एक अलग बात है इसमें वो है Monday to Friday office days होते हैं दोस्तों। आपको सैटरडे संडे जो वीकेंड्स होता है वो ऑफ मिलता है। सैटरडे संडे वीकेंड्स ऑफ मिलना बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों किसी भी जॉब लाइफ में, एक स्टेबल जॉब लाइफ के लिए। आप, आपको अपनी फैमिली के साथ वक्त बिताने का टाइम मिलता है, फैमिली टाइम में स्पेंड कर सकते हैं, या फिर आप, आप किसी ऊपर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों तो उसके लिए आपको एक प्रॉपर टाइम मिल जाता है। मैं भी एक एस्पिरेंट रह चुका हूँ दोस्तों और मुझे पता है कि सैटरडे संडे ऑफ रहना कितना ज़रूरी है। इसके पहले भी मैं जहाँ काम कर रहा था एक प्राइवेट जॉब में, वहाँ भी सैटरडे संडे ऑफ तो मिलता था मुझे, बट उसके बावजूद मुझे बहुत कम टाइम मिलता था पढ़ने के लिए। तो इसीलिए हम, हमारे लिए सैटरडे संडे ऑफ होना बहुत ज़रूरी है। वहीं I P S clerk की बात करते हैं दोस्तों, कस्टमर इंटरेक्शन बहुत हाई होता है। आप एक बैंक में विजिट करते हैं दोस्तों, आप देखते हैं कि दिन भर कस्टमर्स लगे रहते हैं, लाइन में लगे रहते हैं और क्लर्क का ही मोस्टली काम होता है दोस्तों उनको अप्रोच करना। वर्क टाइमिंग की बात करें तो nine thirty A M to five thirty P M है। वर्क टाइम ऑलमोस्ट सेम है दोस्तों, थर्टी मिनट्स का लंच ब्रेक इन्हें भी मिलता है। और जहाँ तक बात करें वर्क वर्किंग डेज़ की दोस्तों, तो मंडे टू सैटरडे ऑफिस रहता है, except second and fourth Saturday दोस्तों। कंपेरेटिवली आपको कम छुट्टियाँ मिलती हैं इसमें, आ, आपको ज़्यादा काम भी करना पड़ता है। एक वर्कलोड की बात करें तो कंपेरेटिवली ज़्यादा वर्कलोड है यहाँ पे। अब हम बात करते हैं सैलरी स्ट्रक्चर की दोस्तों। सैलरी बहुत इंपॉर्टेंट एक फैक्टर होता है किसी भी जॉब को डिसाइड करने के लिए कि हमें कौन सा जॉब चूज़ करना है अपने लिए, क्योंकि हमारा, हमारी फैमिली, हम सभी की फैमिली ऑलमोस्ट जो हम तैयारी करते हैं उनकी फैमिली इतनी फाइनेंशियल स्ट्रांग नहीं होती है और हमें सैलरी देखना बहुत ज़रूरी है। एक वक्त के लिए हम वर्कलोड को किना मतलब किनारे कर भी दें दोस्तों तो सैलरी एक बहुत बड़ा फैक्टर हो जाता है। एसएसए की सैलरी की बात करते हैं दोस्तों, जो फ़िलहाल इनकी बेसिक है twenty five thousand five hundred है, D A H R A T A जो कि ट्रांसपोर्ट अलाउंस होता है, और मेडिकल दो हज़ार पर मंथ मिलता है दोस्तों। ग्रॉस सैलरी की बात करें तो एक वाई सिटी के लिए दोस्तों ग्रॉस सैलरी आपकी थर्टी एट थाउजेंड के अराउंड होती है। डिडक्शंस में जो एन पी एस होता है दोस्तों या फिर यूनियन फ़ी होता है या रिक्रिएशनल फ़ी, जो कि मैंने पिछले वीडियो में बात की है दोस्तों, आप देख सकते हैं पिछले वीडियो जाके, बहुत ही मैंने डिटेल्ड वे में एनालाइज किया था उस चीज़ का। वहाँ पे दोस्तों डिडक्शन अराउंड थ्री थाउजेंड आपको हो जाता है, जिसके बाद आपकी इन हैंड सैलरी जो आप नेट पे सैलरी होती है दोस्तों वो थर्टी फाइव थाउजेंड के अराउंड होती है। वहीं एक I P S clerk की सैलरी की बात करें दोस्तों तो बेसिक जो होता है वो eleven thousand seven sixty five है दोस्तों। D A H R A transport allowance, special allowance को मिला के gross salary around twenty one thousand दोस्तों होती है। मेडिकल अलाउंस की बात करें दोस्तों तो दो हज़ार ज़रूर मिलते हैं, पर वो एनुअली मिलता है दोस्तों, जहाँ की E P F O S S A में आपको पर मंथ मिलता है। यहाँ मैं आपसे ये जो एक है सैलरी स्लिप में दिखा, एक सैलरी स्ट्रक्चर दिखा रहा हूँ दोस्तों, जो मैंने बताया था पिछली वीडियो में भी कि एसएससी का जो एक प्रपोजल स्ट्रक्चर गया है दोस्तों, जो कि इनकी जो सैलरी है वो चौबीस सौ गेट पे हट से बढ़ा के ट्वेंटी एट हंड्रेड गेट पे कर दी जाए दोस्तों। उसके बाद जो सैलरी दोस्तों, मुझे लगता है एक दो साल में ये वेज रिवीजन हो जाएगा इनका भी। उसके बाद एक एसएससी की सैलरी आप देख सकते हैं दोस्तों, ग्रॉस सैलरी जो अराउंड फोर्टी फाइव थाउजेंड होगी दोस्तों एक एक्स सिटी के लिए, जो कि एक एक बैंक पीओ के अराउंड ऑलमोस्ट सैलरी हो जाती है दोस्तों। वही हम बात करते हैं एक क्लर्क सैलरी स्लिप की बात करते हैं दोस्तों, एक ये आंध्रा बैंक की एक सैलरी स्लिप है दोस्तों। यहाँ पे आ, हमने टोटल अर्निंग्स जो हैं, जो ग्रॉस सैलरी है उसमें डिडक्शंस जो फोर थाउजेंड के अराउंड होता है दोस्तों, उसको हटा के बात करें तो नेट सैलरी अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड दोस्तों वो काफ़ी कम है। अभी वेज रिवीजन हुआ है दोस्तों, चार पाँच दिन पहले एक वेज रिवीजन हुआ है दोस्तों। मैं इसके लिए एक वीडियो बनाऊंगा आप सभी के लिए कि वेज रिवीजन होके आपकी सैलरी और आपको क्या क्या फैसिलिटीज़ मिलने वाली हैं एलेवन बाद बाईपार्टाइट सेटलमेंट के लिए। तो इसके बावजूद यहाँ पे दोस्तों आपकी सैलरी ट्वेंटी फोर थाउजेंड के अराउंड होगी, जो कि एसएससी में अराउंड आपको फोर्टी थाउजेंड मिलेगी दोस्तों। काफ़ी ज़्यादा एक डिफरेंस बन जाता है। तो सैलरी के हिसाब से तो EPFO SSA काफ़ी बेटर ऑप्शन है दोस्तों आप सभी के लिए। अब वही बात करते हैं हम दोस्तों, पोस्टिंग कहाँ मिलेगी आपको। आप जब सेलेक्ट हो जाते हैं दोस्तों, आपको ज्वाइन करने बोला जाता है, तो आप ज्वाइन कहाँ करेंगे, किस सिटी में ज्वाइन करेंगे दोस्तों। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कैंडिडेट्स के लिए, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स को सेमी अर्बन एरियाज़ या रूरल एरियाज़ में काम करने की आदत नहीं होती है दोस्तों। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। एसएससी की बात करें दोस्तों तो एसएससी को रीजनल ऑफिसेस में ही पोस्ट किया जाता है, जो कि एक स्टेट की तीन चार सिटीज़ में होता है दोस्तों, जो कि अच्छी सिटीज़ होती हैं, काफ़ी सुविधाएं होती हैं दोस्तों वहाँ पे। तो ये एक अर्बन एरिया में ही आपको पोस्टिंग मिलती है दोस्तों। जहाँ के वर्किंग स्टाफ्स की बात करें दोस्तों, वर्किंग स्टाफ्स की बात करें दोस्तों तो एक रीजनल ऑफिस में अराउंड आपको डेढ़ सौ से दो सौ लोग मिल जाते हैं दोस्तों, जहाँ पे एसएसए होते हैं, काफ़ी एसएसए के साथ साथ सीनियर एसएसए होते हैं, असिस्टेंट्स होते हैं। तो असिस्टेंट नहीं होंगे, असिस्टेंट के लिए जो एसएसए है वही रहते हैं। आपको अकाउंट्स ऑफिसर मिल जाते हैं, सेक्शन सुपरवाइजर्स मिल जाते हैं दोस्तों। तो एक काफ़ी अच्छा इन्वायरमेंट बन जाता है, काफ़ी लोग रहते हैं, एक कलीग्स कलीग्स बहुत होते हैं आपके। वहीं एक आईपीएस क्लर्क की बात करें दोस्तों तो आपकी पोस्टिंग जो होती है एक रूरल या सेमी अर्बन एरियाज़ में ही होती है दोस्तों। आज भी अगर आप प्रमोट भी जाते हैं दोस्तों, एक अच्छे पोस्ट तक मैनेजर बन बन भी जाते हैं दोस्तों, तो आपकी जो पोस्टिंग लोकेशन होगी दोस्तों वो सेमी अर्बन एरिया में ही रहेगी। अर्बन एरियाज़ तक पहुंचने में शायद बहुत मुश्किल हो जाता है। वहीं हम वर्किंग स्टाफ्स की बात करें एक नॉर्मल ब्रांच में, जो छोटी ब्रांच होती है या कंपेरेटिवली एक मीडियम साइज़ की ब्रांच है दोस्तों, तो वहाँ भी छः सात स्टाफ्स बहुत मुश्किल से रहते हैं दोस्तों। आ, मेरे खुद के गांव में एक एस बी आई क्लर्क का ब्रांच है, यूको बैंक का ब्रांच है दोस्तों, और वहाँ पे अराउंड पाँच से छः लोग हैं दोस्तों, जिसमें कि दो तीन दो क्लर्क्स होते हैं, एक असिस्टेंट मैनेजर होता है दोस्तों, और एक मैनेजर होता है, और एक चीफ जनरल मैनेजर होता है दोस्तों, चीफ मैनेजर होता है दोस्तों। तो कंपेरेटिवली काफ़ी कम लोग होते हैं, वर्क फ्रेंडली इन्वायरमेंट बनना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों प्रमोशन एंड कैरियर ग्रोथ की। बहुत लोग सोचते हैं कि उनको कैरियर वाइज जॉब सेलेक्ट करना होता है दोस्तों, उनके लिए सैलरी इतना बड़ा फैक्टर ना हो, बट उनके लिए कैरियर ग्रोथ मैटर करता है कि जब वो रिज़ाइन कर, जब उनकी सैलरी, जब उनका जब उनका वर्किंग पीरियड ख़त्म हो जाए, जब वो रिटायर हो जाएंगे तो उनकी सैलरी क्या होगी, वो किस पोस्ट पे रिटायर करेंगे दोस्तों। एसएससी की बात करते हैं दोस्तों, तो एसएससी में एक सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, सैलरी एक काफ़ी अच्छी सैलरी मिलती है आपको, अलाउंसेस मिलते हैं, जॉब सिक्योरिटी, क्योंकि एक सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है तो जॉब सिक्योरिटी मिल जाती है आपको। प्रमोशन बात डिपेंड करता है कि आप कितना ज़्यादा आप डेडिकेटेड हैं अपने काम के लिए, आप कितने मेहनती हैं दोस्तों। आप अभी जो पोस्ट होंगे तो एसएसए के लेवल पे जाएंगे, उसके बाद सी एस एस ए बन जाते हैं चार साल में। उसके बाद प्रमोशनल एग्ज़ाम्स होते हैं जो कि एग्ज़ाम कोटा होता है या फिर सर्विस कोटा होता है, पिछली वीडियो में मैंने डिस्कस किया है इस बारे में। उसके बाद सेक्शन सुपरवाइजर बन जाते हैं या फिर अकाउंट्स ऑफिसर या इन्फोर्समेंट ऑफिसर बन जाते हैं आप। आ, उसके बाद आप A P F C, R P F C two, R P F C one तक आप पहुंच सकते हैं। जहां तक हम एस एस ए की बात करें तो अपने रिटायरिंग पीरियड तक वो ए पी एफ सी पोस्ट तक पहुंच जाते हैं। काफ़ी अच्छे एक स्टेबल पोस्ट होती है दोस्तों। वहीं I P S clerk की बात करें तो I B P S clerk जो होता है, it can be elevated to the post of trainee officers in three to four years. For being eligible to trainee officers you have to work around three to four years in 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 a clerk cadre दोस्तों। और इसके लिए आपको दो एग्ज़ाम्स, दो प्रोसेस फॉलो करते हैं। uh, आपके लिए एक नॉर्मल प्रोसेस होता है और एक मेरिट बेसिस प्रोसेस होता है दोस्तों। जो ये एक नॉर्मल प्रोसेस होता है उसमें आपको बैंकिंग बैंक जो कंडक्ट कंडक्ट करवाती है इंटरनल एग्ज़ाम्स उनको प्रमोट करने के लिए। इसके लिए आपको जे ए आई आई बी जो और C A I B diploma degree होती है वो कंपलसरी नहीं होता, आपको सी टी बेसिस से मिलता है, बस एग्ज़ाम क्वालिफाई करना पड़ता है। इसके बाद ट्रेनिंग ऑफिसर बन जाते हैं, उसके बाद प्रोबेशनरी ऑफिसर बन सकते हैं। जहाँ तक हम बात करते हैं merit basis merit basis process की दोस्तों, इसके लिए आपको दो साल की एलिजिबिलिटी तो ज़रूरी है ही, साथ ही साथ आपको जे आई ए बी और सी आई बी जो होती है दोस्तों वो उसकी डिग्री होनी ज़रूरी है, जो कि आपको Indian Institute of Banking and Finance से मिल जाती है। इसके लिए आपको आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री भी मस्ट है दोस्तों। हम प्रमोशन की बात करते हैं तो ट्रेनिंग ऑफिसर के बाद आप प्रोबेशनरी ऑफिसर्स बन जाते हैं। उसके बाद आप असिस्टेंट मैनेजर, जो प्रोबेशनरी ऑफिसर्स होते हैं वो स्केल वन की जॉब होती है, उसे उन्हीं को असिस्टेंट मैनेजर भी कहते हैं। उसके बाद आप मैनेजर बनते हैं, सीनियर मैनेजर बनते हैं, चीफ मैनेजर बनते हैं दोस्तों। जहाँ तक मुझे पता है कि एक क्लर्क आज अगर ज्वाइन करते हैं आप तो आप रिटायरिंग पीरियड के टाइम पे आप चीफ मैनेजर तक पहुंच सकते हैं, बट उसके लिए भी आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है दोस्तों, एग्ज़ाम्स क्वालिफाई करने पड़ते हैं जो इंटरनल एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाए जाते हैं। तो करियर ग्रोथ की बात करें दोस्तों तो ये काफ़ी अच्छा एक्सपेक्ट है कि आप आईपीएस क्लर्क की तरफ जा सकते हैं। एक आप, आपको फ्रिक्वेंट प्रमोशन मिलते हैं। अब हम ओवरऑल बात एनालिसिस करते हैं दोस्तों, मैंने सारे एस्पेक्ट्स आपको बता दिए हैं, अब आपको क्या चूज़ करना चाहिए। वर्कलोड की बात करें तो एसएसए में कंपेरेटिवली कम वर्कलोड है, तो इसके लिए EPFO SSA को मैं प्रायोरिटी दूंगा। पोस्टिंग की बात करें तो EPFO SSA एक अर्बन एरिया में पोस्टेड होते हैं, क्लर्क जो होते हैं वो रूरल सेमी अर्बन एरिया में होते हैं, तो इसके लिए भी मैं एसएसए को प्रायोरिटी दूंगा। सैलरी की बात करें दोस्तों तो काफ़ी ज़्यादा है, वेज रिवीजन होने के बाद भी एसएसए की सैलरी क्लर्क से ज़्यादा ही होगी हमेशा, तो उसके हिसाब से भी एक एसएसए एक प्रायोरिटी वाइज एक लेवल ऊपर रहेगा दोस्तों। कैरियर ग्रोथ में जहाँ तक बात है कि एक स्टैगनेटेड प्रमोशन एक स्टैगनेटेड प्रमोशन मिलता है दोस्तों आपको, काफ़ी लंबा वक्त लग जाता है प्रमोट होने में। एक आईपीएस क्लर्क को फ्रिक्वेंटली प्रमोशन मिलते हैं दोस्तों, कंपेरेटिवली आप जल्दी प्रमोट होते हैं ऑफिसर्स लेवल तक। ओवरऑल की मैं बात करूँ, मेरे ओपिनियन में एक EPFO SSA better choice होगा आपके लिए। क्लर्क जो है वो लेस स्टेबल हो जाता है दोस्तों, क्योंकि आपको वर्कलोड ज़्यादा होता है, फैमिली टाइम कम मिलता है, तो इसलिए मैं ऑप्ट करूँगा कि आप एसएसए की तरफ जाएं। तो मेरी वीडियो यहाँ दोस्तों ख़त्म होती हैं और मैं आप सभी से चाहता हूँ कि आप ज़रूर कमेंट करें, अपने क्वेरीज पुट करें, मैं आपके सारे क्वेरीज़ का जवाब दूंगा जो कि मैं देता देता रहता हूँ दोस्तों। काफ़ी कमेंट्स आते हैं और मैं सबका रिप्लाई देता हूँ। और मैं आपसे चाहता हूँ कि आप अगले वीडियो के लिए ज़रूर बताएं कि आप किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं, मैं उस टॉपिक पे आपके लिए वीडियो लाऊंगा और आपके सारे क्वेरीज़ को सॉल्व करने की कोशिश करूँगा दोस्तों। Thank you.